Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास एट का साइंस का Pole Star. ये रिवीजन सीरीज़ आपकी फिफ्थ है। प्रीवियस वीडियो में बाकी का Pole Star मैंने रिवाइज करा दिया, उस जो पेपर का पैटर्न है वो भी बता दिया है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको जरूर ज्वाइन करना। हमारे what's app channel, कई बच्चे टेलीग्राम नहीं चलाते हैं तो what's app channel का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसके थ्रू हमारा व्हाट्सएप भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, लिंक पर क्लिक करना, आप हमारे चैनल पे वहाँ जाके आप सब्सक्राइब कर लेना, व्हाट्सएप भी और टेलीग्राम भी। तो कई बार मैं आपको अपडेट्स वहाँ पे जो चैनल है वहाँ पे प्रोवाइड नहीं करा पाती हूँ यूट्यूब पर, तो वहाँ पे मैं आपको पहले प्रोवाइड करा देती हूँ। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हमने शुरू करना है क्वेश्चन आंसर्स। प्रीवियस वीडियो में बाकी चीज़ें हमने जो है कंप्लीट कर ली है। तो क्वेश्चन आंसर में आज हमने शुरू करना है चैप्टर नंबर वन के। अब यहाँ से हमारे जो है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट से आपके टू टू मार्क्स के क्वेश्चंस जो है वो हम देखते हैं। आपके टू टू मार्क्स के ट्वेल्व क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो अब टू टू मार्क्स के क्वेश्चन आपके जिस जिस चैप्टर से आएंगे उनकी रिवीजन हमने करनी है। ठीक है, name any two animals rear for the milk. दो एनिमल के नाम बताने हैं जो मिल्क देते हैं, काउ एंड बफेलो। ठीक है, आप गॉट भी लिख सकते हैं। Name two ancient method of the irrigation. पुराने टाइम में जो सिंचाई के लिए, खेतों में पानी डालने के लिए यूज़ किया जाता है, उस मेथड का नाम है देखली और मोट। Next, what is plough. Plough क्या होता है? ये होता है हमारे जो मिट्टी होती है ना ज़मीन में, खेतों में, जो खेतों को खोदने के लिए, ठीक है, टर्निंग के लिए, सॉइल में मैन्योर को, खाद को मिक्स करने के लिए टाइम टू टाइम। ठीक है, अब जब वीड्स उग जाती है, मतलब एक्स्ट्रा पौधे जो उग जाते हैं उनको उखाड़ने के लिए, ठीक है, तो पहले के टाइम में एक लकड़ी का इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता था, उसे हम क्या बोलते हैं, प्लॉ। ठीक है, next, where are vegetable and fruits store. Where vegetables and fruits कहाँ स्टोर किए जाते हैं? तो vegetable and fruits are stored in the cold storage, cold storage में। Next, what is weeds. Weeds क्या है? दो वीड्स के नेम बताने हैं और इनको निकालने के मेथड बताने हैं। तो weeds are unwanted plant that grow along with the crop. मतलब हमारी जो क्रॉप्स होती है उसके साथ जो हमारे अनवांटेड प्लांट्स उग जाते हैं उन्हें हम वीड्स कहते हैं। तो weeds, these weeds share water and nutrients with the crop. और ये वीड्स क्या करते हैं, हमारे जो क्रॉप होती है उनके वाटर और न्यूट्रिएंट्स को शेयर कर लेते हैं। तो मतलब जैसे आपके दो भाई बहन हैं, अगर एक एप्पल है घर में, दोनों ने आधा आधा खाया तो दोनों ने न्यूट्रिएंट्स शेयर कर लिया ना, सेम ऐसे वो शेयर कर लेते हैं, जिससे एक हेल्दी नहीं हो पाते, हमारे क्रॉप्स जो है हेल्दी नहीं हो पाती है। ठीक है, this result is reduction of a crop yield. इससे हमारी फसलें अच्छी नहीं होती है। सम वीड्स, कुछ वीड्स के यहाँ नाम बता रखे हैं, अमरनाथ जिसको चुलाई बोलते हैं, ठीक है, बाथू हो गया, इनको अब इनको हम कैसे निकाल सकते हैं, अपने खेतों में से हटा सकते हैं। वैसे ये सारे क्वेश्चन आंसर मैंने अपने चैनल पे प्रोवाइड कर रखा है, आप को डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप चैनल पे जाके भी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ से आप ये आंसर्स कर लेना, ठीक है। Uprooting the handle, uprooting using the harrow of the खुरपी, ठीक है, खुरपी के थ्रू, इसके थ्रू। तो अब मैं सोच रही हूँ कि मैं आपको यहाँ पे सिर्फ ये क्वेश्चंस मैं आपको बता देती हूँ, आंसर्स तो आप जो है अभी मैंने चैनल पे प्रोवाइड करा रखा है, आप वहाँ से अगर आंसर लिखोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि मुझे Pole Star के आंसर कुछ तो ठीक है और पर कुछ पसंद नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो आप कोशिश करो, अगर आपको यहीं से लिखना है तो मैं आपको स्क्रॉल कर रही हूँ, उस टाइम आप वीडियो पॉज करके आप लिख लो, अदरवाइज आप आंसर जो है मेरी चैनल की प्लेलिस्ट जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ पे सारे चैप्टर के मैंने क्वेश्चन आंसर शॉर्ट वर्क करा रखा है, वहाँ से आप कर लो, ठीक है। और एक दो बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि चैप्टर के बीच में मैम इंपॉर्टेंट टर्म की अंडरलाइन करा दो, तो जल्दी ही कोशिश करूँगी मैं इंपॉर्टेंट टर्म की अंडरलाइन कराने की, पहले आप जब तक Pole Star कंप्लीट कर लो, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चंस आपको बता दे रही हूँ चैप्टर वन से यहाँ पे कौन कौन से हैं। What is hybridization, how it is use, ये भी चैप्टर वन। उसके बाद what are bio fertilizers और what are the different way in the sowing seeds. उसके बाद अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका यहाँ से, what do you mean by the transplantation, और उसके बाद what is pest, give examples. ये तो चैप्टर वन हो गया। चैप्टर टू के क्वेश्चन है हमारे, name the major group of the micro organism, उसके what is food poisoning and three disease cause by the fungi in the plants, ठीक है। तो अगर आपको आंसर यहाँ से लिखने हैं तो आप यहाँ से वीडियो पॉज करो और लिख लो, और आप, मैंने आपको बार बार यही सजेस्ट करूँगी, आप मेरे चैनल पे जाके वहाँ की प्लेलिस्ट चेक करो और प्रॉपर क्वेश्चन आंसर वहाँ से नोट करो। अभी तो बहुत टाइम है आपके एग्जाम को, अगर आप अभी मेरी वीडियो देख रहे हैं और एंड टाइम पे देख रहे हैं फिर तो आपके पास यही पढ़ने का तरीका है और कोई पढ़ने का तरीका है ही नहीं, है ना। नेक्स्ट यहाँ पर आगे आ, देखो क्वेश्चन है, थ्री डिजीज फंगी से जो होते हैं, टू डिजीज के नेम बताने हैं जो बैक्टीरिया से होते हैं कैटल के अंदर, और उसके बाद वायरस क्या होते हैं उनके डिजीज के नेम बताने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका इसी चैप्टर से क्वेश्चन है वैक्सीनेशन वाला क्वेश्चन, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ जाता है चैप्टर नंबर थ्री से आपके कौन कौन से क्वेश्चन है, name any two exhaustible sources of energy और वाटर पेट्रोकेमिकल, उसके बाद in which the state Indian largest coal mine location, which variety of the coal is found in the most of coal mine in India, उसके बाद where is the natural gas found in India, उसके बाद आगे क्वेश्चन है यहाँ पे what are the varieties of coal, उसके बाद what are exhaustible natural resources, उसके बाद what do you mean by the carbonization and how are the vapours produce coal obtained, various product of the coal obtained, and why is natural gas called cleaner fuel, important question. Write some harmful effect of the burning of fossil fuel.
उसके बाद चैप्टर फोर पे आ जाते हैं, combustion and flame. List the condition under which combustion can take place, define ignition temperature, water is not use for the control fire and paper by itself catch fire whereas the piece of the aluminium wrap pipe does not, why? ठीक है, यहाँ पर ये दिए हुए इसके आंसर। नेक्स्ट है name the unit of the measuring the calorific value. उसके बाद if it is difficult to burn heap of the green leaves but dried leaves catch fire easily. उसके बाद अगला आ जाता है हमारा chapter five, conservation of plants and animals. यहाँ पर name any two type of the natural causing deforestation, which plant is considered best checking of the soil erosion, in which district are these wild life sanctuaries situated. उसके बाद अगला है name any two endangered species, what do you mean by deforestation and reforestation. उसके बाद आगे देखते हैं what is the difference between the endangered species and extinct species, दोनों में डिफरेंस बताने हैं, ठीक है। उसके बाद what is red data book, red data book क्या है, मोस्ट इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Next, how does a wild life sanctuary help in conservation of the wild life, wild life sanctuary कैसे वाइल्ड लाइफ की हेल्प कर रही है कंजर्व करने में। और right causes the function of the sorry the causes of the extinct animal, मतलब जो एनिमल खत्म हो रहे हैं इनका रीजन क्या है, कारण क्या है। आगे रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर, उसमें डेफिनेशन जो पहले क्वेश्चन दिया है वो सारा fertilizer, hermaphrodite animals, metamorphosis and reproduction, ठीक है। उसके बाद what is the male gamete in human called. उसके बाद name the various stage in the life cycle of the butterfly, zygote, cell division. उसके बाद difference between sexual and asexual reproduction. तो ये है सारे answers. Next, why is reproduction important, reproduction important क्यों है, what is binary fission, binary fission क्या है, और how does hydra reproduce, hydra कैसे रिप्रोड्यूस करता है, explain the difference between viviparous और ओविपेरस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट देखते हैं how does the fertilization fertilization occur in frog, frog में कैसे फर्टिलाइजेशन होता है। नेक्स्ट चैप्टर सेवन आ गया, reaching the age of adolescence. यहाँ से आपका जो है क्वेश्चन आ गया, देखो एडोलसेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट पहले ही आ गया। और what will happen the tadpole, अगर टैडपोल को आयोडीन की कमी मिल हो जाए वाटर में तो क्या होगा, ठीक है। उसके बाद है where are endocrine gland is known as ductless gland, मतलब why are sorry where are नहीं डक्टलेस ग्लैंड क्यों कहते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड को, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Difference between menopause and marriage, और उसके बाद है adolescence get the pimple, adolescence के टाइम में पिंपल हो जाते हैं फेस पे, वो क्यों होते हैं। उसके बाद what is menstruation और why is the physical exercise important, physical exercise क्यों इंपॉर्टेंट है।
और उसके बाद अगले आ जाते हैं हम chapter number nine, friction. How did an earlier man learn to make fire. उसके बाद what is drag. आप अपनी बुक निकालो, साथ के साथ इसको टिक मार्क करते जाओ क्वेश्चन को, ठीक है। Why do we use the roller trolley pull the luggage and write two method to increase friction और write any two situation where the friction is experienced. Next है write two method to increase friction. और उसके बाद how does the atmosphere save us from the shooting star. उसके बाद write any three situation where the friction is harmful for us. Next है उसके बाद why do the ship boat and aeroplanes are made the streamline. उसके बाद why do rub our hand winter. सारे क्वेश्चंस मैंने अच्छे से समझाए हुए, प्लेलिस्ट आपके डाल रखी है मैंने डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से अच्छे से हर एक चीज़ समझो। अभी भी टाइम है, अगर वन वीक में आप दो चैप्टर भी ख़त्म कर रहे हो ना तो समझो आप एक महीने में दस चैप्टर ख़त्म कर लोगे, ठीक है। तो ट्राई करो कि सारे चैप्टर दोबारा से करो आप, और अगर नहीं किया है तो, अगर शुरू से आप मेरे चैनल से पढ़ रहे हैं फिर तो ऑलमोस्ट आपके कंप्लीट होंगे। उसके बाद नेम चैप्टर टेन आ जाते हैं, name organ which produce sound, noise and pollution, music में difference most important. Define one vibration. उसके बाद है आपका जो है अल्ट्रासोनिक एंड इंफ्रासोनिक। उसके बाद unit of the measuring loudness और पिच, लाउडनेस और पिच की यूनिट लिखनी है आपने यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद है आपके what is the relation between frequency and time period, frequency और टाइम पीरियड में रिलेशन लिखना है। उसके बाद एक न्यूमेरिकल इस चैनल में दिए हुए हैं, दो न्यूमेरिकल, दोनों ही कर लेना, ठीक है। ये दोनों न्यूमेरिकल्स हैं, ये जरूर कर लेना। Next what is audible and inaudible frequency of human. उसके बाद डिफाइन करना है ये तीनों चीज़ें, ये तो ठीक है कर लेना इसको अच्छे से। उसके बाद चैप्टर इलेवन पे आ जाते हैं हम, एल ई डी क्या होता है, what define electric current, what is conductor, give two example of electrolysis. ये चैप्टर के क्वेश्चंस के आंसर मैंने थोड़े बड़े करवाए हुए हैं, ठीक है, वो पंजाब एडुकेयर ऐप से ले लिए थे उस टाइम में, मेरे पास बुक अवेलेबल नहीं थी, तो यहाँ पर थोड़े छोटे हैं तो इसके आंसर मुझे ठीक लगे। आप चैप्टर इलेवन के आंसर जो है यहीं से कर लेना, ठीक है। तो ये चैप्टर इलेवन के क्वेश्चन आंसर्स है, मैंने आपको शो कर दी है यहाँ पर ऐसे, जहाँ आपको लगता है पढ़ना है आपको वीडियो पॉज करो और पढ़ लो। चैप्टर ट्वेल्व पे आ जाते हैं हम, some natural phenomena, what is an epidemic, define wind. उसके बाद where do the cyclone originate which hit the west coastal India, name two method to change uncharged and charged, define epicentre of an earthquake, what is pandemic. Next देख लेते हैं हम what is epidemic.
Next write any three safety measure during lighting. उसके बाद how does a seismograph work. And last chapter आ जाता है हमारा light, define opaque object, what is a mirror, what are natural animal and how can visual challenge person read and write, and name two whose eyes have the multiple lens. And उसके बाद है what is Newton disc. उसके बाद है name the various colour of the spectrum. ठीक है, ये हो गया। उसके बाद एक न्यूमेरिकल दिया हुआ है, ये भी इंपॉर्टेंट है, कर लेना। इस टाइप के दो तीन आ, कर लेना, मैंने चैप्टर में समझाया उसको चेक कर लेना। नेक्स्ट है परसिस्टेंस ऑफ विजन। उसके बाद some precaution of safe eyes. और उसके बाद आपका आ जाता है यहाँ पर, तो अभी हमने जिस चैप्टर से टू टू मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं वो देखा है। अब ये आपके थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आ गए हैं। ठीक है, तो ये थ्री थ्री मार्क्स में आपका आ जाएगा मैन्योर एंड फर्टिलाइजर। ठीक है, उसके बाद आपका ये क्रॉप इम्प्रूवमेंट थ्री मार्क्स में, वर्मी कंपोस्टिंग कैसे प्रिपेयर किया जाता है, वेरियस एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, ये सारे आंसर मैंने छोटे करवाए हुए हैं, आप वहाँ से चेक करना। कोल एंड पेट्रोलियम चैप्टर से आपका आ जाएगा petroleum conservation P C M C R जो है ना वो वाला आंसर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपके कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब ये पूरे किस चीज़ से कौन सी चीज़ें कहाँ यूज़ की जाती है, ये पेट्रोल कैरोसिन। ठीक है, उसके बाद इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, write the uses of coke and coal tar. उसके बाद चैप्टर फाइव में आ जाते हैं, यहाँ पर देखो what do you mean by the shifting agriculture. उसके बाद purpose the celebrating this day, ये डे क्यों सब सेलिब्रेट किया जाता है। How is paper made, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, उसके बाद नेचुरल कॉज ऑफ डिफॉरेस्टेशन, ये भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद what is an ecosystem, उसके बाद यहाँ पे what are the consequence of the deforestation. उसके बाद चैप्टर एट है हमारा फोर्स वाला, इसमें एक्टिविटीज़ दे रखी हैं, तो ये सारी एक्टिविटीज़। ठीक है, इस चैप्टर में ऑलमोस्ट ज़्यादातर एक्टिविटीज़ ही दे रखी है। नेक्स्ट चैप्टर नाइन से आना आपका थ्री मार्क्स का क्वेश्चन, तो ये नाइन के हैं थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चंस। उसके बाद टेन के थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चंस। उसके बाद थर्टीन्थ से आना है थ्री मार्क्स के क्वेश्चन, इसमें आई का डायग्राम भी कर लेना आप। ठीक है, आई का diagram same as it is आपके बुक में दी हुई है। इसमें ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर कर लेना।
Write the laws of reflection and light. इसके बाद कैलाइडोस्कोप हो गया। What do you mean demonstratic light made the seven colour. Okay, I hope students ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई हो। नेक्स्ट वीडियो में हम Pole Star के सैम्पल पेपर देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, साथ ही मैं आपके बोर्ड के सैम्पल पेपर भी लेके आऊँगी, बाकी सब्जेक्ट भी प्रोवाइड कराऊंगी। इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।